असरावलेकूम आज हम बिरिस्ता मतब प्यास फ्राई बनाने जा रहे हैं क्यूंकि अब इसकी जरुवत बहुत ज्यादा मैसुस होगी सबको और इत से पहले इत से पहले लोग बिरिस्ता 55 किलो का बना के रख लेते हैं कोर्मे में बिरियानी में हर एक चीज में काम आता है औ वैसे तो हम प्यास फ्राई करते हैं ऐसे ही लेकिन मैं आपको एक टिप बता रहे हूं उसे आप देखते रहे वो टिप अगर आप इस्तिमाल करेंगा तो इतने जल्दी बिरिस्ता तैयार होगा इसमें एक ऐसी चीज आड़ करेंगे हम कंटीनू आप वीडियो देखते रह अब मैंने देखिए तेल गरम करने रखा है तेल अच्छी तरह गरम हो गया है और तक्रीबन दो से तीन मुठी प्याज निकाल लेंगे हम और इसमें हम यह कौन फ्लोर लिया है अगर कौन फ्लोर ना हो तो चावल का आटा भी ले सकते हैं एक से दो चम्मच छिड़क लें चिड़क के जल्देली इसको मसल लें इससे क्या होगा इसका मौश्चर एपजाब हो जाएगा और प्यास इदम जल्देली फ्राई होगा थोड़ा सा कौन फ्लोर या चावल का आटा या मैदा कुछ भी ले लें अद देखिए मैंने इसमें तेल गरम होगा हम डाल देंगे एक दम क्यूस्कील तयार होते हैं ज्यादा अमाउम में ना डालें थोड़ा थोड़ा तलेंगे फटाफट तयार होते हैं अब इसे उरट परट लेंगे आज तेज रखें जो ये बचा हुआ अमाउंट है वो भी डालते हैं एक साथ में फ्लाई बजाएगा फिर दूसरी ट्रिप डालेंगे इसके बाद जब ब्राउन होने लगेगा तब आपको हम बताते हैं कैसे निकाल ला है देखिए पांच मिनट भी नहीं लगा और माशाला प्याज कुरकुरी और ब्राउन होने लग देई इसे हम एकदम ब्लैक में होने देंगे इसे इसी पोजिशन पे गोर्डन ब्राउन है इसे निकाल लेंगे और ये निकालने के बाद भी थोड़ी देर तक अंदर पकते रहती है फिर जब ठंडी हो जाती तो इसके अंदर फूरकुरा पनाता है इसी इस तरह से फैल आ गया है कॉंचलोर का कमाल है जो इतनी अच्छी जल्दी क्रिस्पी होती है अब हम दूसरी ट्रिप डालेंगे फिर आपको पूरी रेडी करके सब करके बताते हैं अब हमारा दिश्ता तयार है देखिए कितना क्रिस्पी आवाज सुन देखिए यह दिखिए अभी गरा में ठंडा होगा तो और भी जगा क्रिकी होगा आप आराम से कुर्मे में बुद्रियानी में मसल के डाल सकते हैं अगर अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आये और जो हमारे न्यू सब्सक्राइबर है अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है तो बिना सब्सक्राइब करें मत जाईए क्योंकि और भी टेस्टी रेसिपी आप देखेंगे अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का लाल बटन दबाईए और साथ में बेल आइकन बाजों में है, वो भी दबाई है इद पर हमारे टाइप का बिरिष्टा बनाईए और इद को एंजोई कीजिए शुक्रिया